दोस्तों, इस video में हम देखेंगे कि व्हीकल की RC को हमें कैसे download करना है। अगर आपकी जो RC है वो खो चुकी है या फिर आपने कोई नया व्हीकल परचेस किया है और अभी तक आपको व्हीकल की RC नहीं मिली है, तो इस video में जो तरीका आपको बताऊंगा उसमें आप अपने व्हीकल की जो RC है वो ऑनलाइन ही download कर सकोगे। व्हीकल की RC को download करने के लिए सबसे पहले तो आप सभी को परिवहन dot G O V dot in जो ऑफिशियल पोर्टल है इसी पे आना है। इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब यहाँ पर आप सभी को व्हीकल से रिलेटेड सर्विसेज को एक्सेस करने के लिए पेज में नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको व्हीकल रजिस्ट्रेशन की एक टैब दिखेगी, आपको मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया है तो हमारे सामने स्टेट सिलेक्शन का जो पेज है वो आ जाता है। इस लिस्ट में अपनी जो स्टेट है आप चूज करोगे, पेज जो है ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होगा और आप अपनी स्टेट की परिवहन डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है व्हीकल से रिलेटेड उस पर आप आ जाओगे। अब यहाँ पर कोई भी सर्विस को एक्सेस करने के लिए सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो आरटीओ है वो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आरटीओ का जो कोड है साथ ही में लिस्ट है यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सिलेक्शन करोगे और टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप सभी के सामने एक पॉपअप आएगा जहां पर आप सभी को यह दिखाया जाता है कि कौन-कौन सी सर्विसेज हैं जिनको आप ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको बताया जाता है कि RC को अगर आपको download करना है या फिर डीलर को अगर आपको ट्रांसफर करना है तो ऑटो अप्रूवल आप सभी को मोबाइल के जरिए मिल जाएगा। साथ में आधार के जरिए भी कई सारी सर्विसेज हैं जिनको आप एक्सेस कर सकते हो। तो हमें प्रोसीड की टैब पे क्लिक करना है। तो अब आप सभी के सामने ऑनलाइन सर्विसेज से रिलेटेड एक पूरा ही पेज आ जाता है, जहां पर अगर आपको RC को download करना है तो download डॉक्यूमेंट का जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो आपको प्रिंट फिटनेस सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिलता है। इसी के साथ में RC print form number 23 यहाँ पर दिया गया है, जिस पे क्लिक करके हम अपनी जो RC है वो प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप डायरेक्टली RC प्रिंट करने की कोशिश करोगे तो आपको एरर देखने को मिलेगा। उससे पहले ज़रूरी है कि व्हीकल का जो ओनर है उसका जो आधार नंबर है, इसी के साथ में मोबाइल नंबर उसके व्हीकल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर आज की डेट में आप अपने गाड़ी से अपना जो मोबाइल है, आधार है, खुद से ही ऑनलाइन लिंक कर सकते हो फ्यू क्लिक के अंदर। तो सबसे पहले तो आप सभी को सर्विसेज के सेक्शन में आना है और यहाँ पर एडिशनल सर्विस का ऑप्शन दिखेगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी को update mobile number using Aadhaar यहाँ पर ऑप्शन दिख जाता है, जिस पे आप क्लिक करोगे और यहाँ पर आप सभी को स्टेट की एक लिस्ट आ जाती है, किन किन स्टेट में जो सर्विस है वो अवेलेबल है, आपको यहाँ पर देख लेना है। येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप सभी से सबसे पहले तो व्हीकल का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो फिल करने के लिए बोला जाता है। तो कैपिटल लेटर्स में अपना जो गाड़ी का नंबर है फिल करना है। चेचिस नंबर, यहाँ पर पूरा नंबर आपको फिल करना होगा। RC पर ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगे।
इसी के साथ में इंजन नंबर, यहाँ पर पूरा का पूरा नंबर आपको फिल करना है। अब कई बार क्या होता है कि कई सारे स्टेट में जो RC है वो मैनुअली जारी की जाती है, जिसपे आपका जो नंबर है वो अच्छे से विजिबल नहीं होता। तो उस केस में अगर ऐसा कुछ इशू फेस कर रहे हो तो डिजी लॉकर में आप अपनी जो RC है वो केवल रजिस्ट्रेशन नंबर के जरिए फेच कर सकते हो। वहाँ से फेच करने के बाद में आप सभी को chassis number, engine number easily मिल जाता है। रजिस्ट्रेशन डेट के सेक्शन में आकर के आप सभी को वो डेट फिल करनी है जिस डेट को आपका जो RC है वो जारी हुआ है, जो कि आप सभी की जो फोटोकॉपी है RC रखी होगी तो उस पर आपको ये डेट देखने को मिल जाएगी। अब इसके बाद में रजिस्ट्रेशन फिटनेस वाले डेट, इस डेट के सेक्शन में आप सभी की जो RC है उसकी वैलिडिटी एक डेट होती है, तो यहाँ पर आप सभी को ये भी डिटेल RC पे मिल जाएगी, फिल करोगे। यहाँ पर आपको शो डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप देखोगे कि हमने शो डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप सभी से आधार नंबर मांगा जाता है, तो आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। इसी के साथ में आप सभी का जो नेम है आधार पे जैसा ही सेम इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। और आप सभी का जो आधार से मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर करना है और वेरीफाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे आपके वहाँ से अगर कोई भी पुराना पहले से मोबाइल नंबर लिंक होगा तो वो यहाँ पर कुछ उसके अंक यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप सभी को अपना मोबाइल नंबर अपडेट करने के लिए जो ऑप्शन आया है अपडेट मोबाइल नंबर का, इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा जो नया मोबाइल नंबर है वो हमारे व्हीकल से अपडेट हो चुका है। अब व्हीकल से मोबाइल नंबर अपडेट होने के बाद में अपनी जो RC है हम download कर सकते हैं। तो अब हमें download डॉक्यूमेंट की टैब पे क्लिक करना है। RC को download करने के लिए फॉर्म नंबर 23 वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर अपने व्हीकल का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है फिल करना है। इसके बाद में अपना चेचिस नंबर गाड़ी का और इंजन नंबर फिल करने के बाद में आपको वेरीफाई डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपने जो मोबाइल नंबर अभी लिंक किया है वो यहाँ पर दिखाया जाएगा। जनरेट ओटीपी के टैब पे क्लिक करना है। यहाँ पर ओटीपी को फिल करते ही जैसे हमने सबमिट के टैब पे क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारे सामने RC जिस तरीके की गवर्नमेंट फिजिकल इशू करती है उसी तरीके की RC हमारे सामने आ चुकी है। अब यहाँ पर ये जो RC है आपको प्रिंट करने का ऊपर की तरफ ऑप्शन दिखाया गया है, जिस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर फिजिकल RC को आप प्रिंट कर सकते हो। कहीं पर भी अगर आपको चालान की प्रक्रिया से गुजरना पड़ रहा है तो आप अपनी जो ये RC है दिखा सकते हो। तो इस तरीके से आप अपनी जो RC है वो ऑनलाइन प्रोसेस से download कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप सभी लोग व्हीकल की जो RC है उसको download कर सकते हो। आशा करता हूँ आज का जो video है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। video पसंद आया तो उसे लाइक जरूर करना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और व्हीकल से रिलेटेड मैंने कई सारे अन्य टॉपिक पर भी वीडियोस बना रखे हैं, जैसे कि अगर आपका कोई चालान हो गया है तो उसको कैसे आपको चेक करना है, कैसे चालान को आप कम पैसे में जमा कर सकते हो, छुड़ा सकते हो। इसके अलावा अगर आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है तो उसका जो video है मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वो video देख करके घर बैठे ही अपना लर्निंग लाइसेंस उसको बना सकते हो। बाकी आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव है तो वो भी आप मुझे कमेंट में लिख करके जरूर बताना। हम मिलते हैं अपने एक नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।